Hi everyone, exam medicine channel में आप सभी का स्वागत है। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं इलाहाबाद विश्वविद्यालय की तरफ से आए हुए नए नोटिस के विषय में। साथ ही हम इसमें ये भी देखेंगे कि आपके जो non teaching पोस्ट के जो एग्ज़ाम अभी रह गए थे और काफ़ी कैंडिडेट ऐसे हैं जिनके एग्ज़ाम अभी नहीं हुए हैं, चाहे वो लैब असिस्टेंट के हों या तो फिर आपके हिंदी टाइपिस्ट की होगी और अदर उसमें कई ऐसे पोस्ट थे जिसमें सीटें तो कम थी लेकिन उसके एग्ज़ाम अभी भी कंडक्ट नहीं हुए हैं और कुछ के तो हो चुके हैं। तो इसकी भी बातें करेंगे कि आपके एग्ज़ाम कब तक होने चाहिए और आप लोग को अब क्या करना है, क्योंकि काफ़ी लेट हो रहा है आपके एग्ज़ाम को लेकर। आइए सबसे पहले हम वो नोटिस देखते हैं कि नोटिस आई क्या है। देखिए 25 मई की डेट में ये नोटिस जारी करी गई थी और ये है, आपको पता होगा कि अभी कुछ समय पहले ही आपकी वैकेंसी आई थी, फाइनेंस ऑफिसर की आई थी, रजिस्ट्रार की आई थी, ठीक है। तो इन लोग की जो पोस्ट आई थी उसके जो लास्ट डेट थी उसको एक्सटेंड कर दिया गया है, उसी के संबंध में नोटिस जारी की गई है। मैं आपको वो नोटिस भी दिखा देती हूँ। आप मेन ऑफिशियल साइट से भी जाकर इस नोटिस को डाउनलोड कर सकते हैं, जितने लोग भी इसमें शामिल होंगे। और अगर आपको ये नहीं भी मिलता है तो टेलीग्राम डिस्क्रिप्शन में, में मैं दे रही हूँ, वहाँ पर भी इस नोटिस को हम सेंड कर देंगे, वहाँ से आप देख सकते हैं। तो इसमें रजिस्ट्रार की, फाइनेंस ऑफिसर और कंट्रोलर ऑफ एग्जामिनेशन का था, ठीक है। और ये है आपकी जो एक एक सीटें थी इन्हीं के लिए, और पंद्रह पंद्रह जून इसकी लास्ट डेट कर दी गई है टोटली आपके लिए फाइनल सबमिट करने के लिए। तो ये रही वो नोटिस। और अब बात करते हैं जो आपकी एग्ज़ाम non teaching पोस्ट के पहले के हैं, जो कि 2021 के हैं, जिसमें से आपके जो है एमटीएस का था और data entry operator, computer operator और जो आपके लैबोरेटरी असिस्टेंट के थे और भी थे, वो एग्ज़ाम हो चुके हैं, जो बाकी है उनके विषय में। तो देखिए आपके एग्ज़ाम अब तक कंडक्ट हो जाने चाहिए थे, अभी नहीं हुआ है और मुझे कोई उम्मीद भी नहीं दिख रही, क्योंकि और अलग-अलग नोटिस तो जारी हो रही है, लेकिन उस एग्ज़ाम 2021 का जो पेपर था उसके संबंध में कोई भी नोटिस जारी नहीं किया जा रहा है। तो आप लोग इसके ही वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, सॉरी जो इसके कमेंट सेक्शन है, आप लोग जितने लोग भी इसमें शामिल हैं जिनके एग्ज़ाम होने हैं वो लोग आपस में आप लोग डिस्कस कर सकते हैं इस मैटर को लेकर। और आप सभी लोग जो है जाकर एक बार यूनिवर्सिटी में देखिए, सिंगल पता करने से तो वहाँ पता होगा नहीं, और ऐसा भी मेरा नहीं कहना है कि आप जाओगे तो पता ही चल जाए। एक बार चाहेंगे तो हो सकता है कि जाके वहाँ पता कर लीजिए, हो सकता है आपको कुछ जानकारी मिल जाए। नहीं तो अभी भी इसके संबंध में कोई भी यूनिवर्सिटी से कोई भी नोटिस जारी नहीं की गई है कि आपको ये पता करना है तो आप लोग को या तो आप जाके मेन ऑफिस में जाकर इसके बारे में पूछ सकते हैं कि क्या होगा। तो अकेले जाएंगे तो कुछ तो होगा नहीं, तो आप लोग जाके इस चीज़ों को भी कर सकते हैं यदि चाहें तो। ये सारी चीज़ें रही। और अगर यूनिवर्सिटी की तरफ से ऑफिशियल साइट पर या कहीं से भी कोई भी न्यूज़ आएगी तो आप तक पहुंचा दी जाएगी। अगर आप लोग चाहते हैं कि आपको पता चले ये सारी चीज़ें, या तो मेल आईडी है होती है यूनिवर्सिटी की, आप वहाँ पर मेल करिए, क्योंकि आप लोगों ने फॉर्म भरा होगा जब, तो जितने लोगों के पास उसका फॉर्म का प्रिंट आउट होगा तो उसको के संबंध में उसको लेते हुए अटैच करके आप अपने मेल को पूछ सकते हैं। ये काम आप ही को करना होगा जितने लोग भी इसमें शामिल हैं, क्योंकि अगर कोई आपको पूछ के या ऐसे आप सोचिए वहाँ पे कोई है, आप पूछो आपको पता चल जाए, तो ऐसा कुछ पता नहीं चलने वाला है। तो आपके पास यही ऑप्शन है कि जाने ना नहीं चाहते हैं तो मेल आईडी होती है, आप वहाँ से जाकर चीज़ों को पूछ सकते हैं, मेल करिए। एक कैंडिडेट के करने से तो होगा नहीं, तो कई कैंडिडेट एक ही मैसेज जब बार बार करते हैं तो हो सकता है कुछ आपको रिस्पॉन्स देखने को मिल जाए, ठीक है। और इसके संबंध में अभी आप लोगों में से बहुत कैंडिडेट हैं जो कि कमेंट सेक्शन में पूछते हैं कि आपके एग्ज़ाम जो है कब तक होंगे, होगा या नहीं होगा। तो अभी तक वहाँ से तो कुछ भी सूचना नहीं आई है। अगर आप लोगों को आवश्यकता हो तो ईमेल आईडी पर मेल करिए वहाँ पर, ठीक है। और अगर वहाँ कॉन्टैक्ट नंबर आपको ऑफिशियली पता है तो आप वहाँ से पर भी कॉल करके पता कर सकते हैं, ठीक है। ये सारी चीज़ें आपको करनी पड़ेंगी। तो इसके संबंध में सिर्फ यही नोटिस जारी हुई थी, यही चीज़ें आपको बतानी थी। और इसके संबंध में या कोई नई नोटिस आएगी तो आपको बता दिया जाएगा। इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में हम फिर मिलेंगे, तब तक के लिए टेक केयर, जय हिंद।